नमस्कार। आज हम विषय विज्ञान कक्षा सप्तमी के में सेकंड चैप्टर प्राणियों में पोषण, न्यूट्रिशन इन एनिमल्स का अध्ययन करेंगे।
कार्य
इस चैप्टर में हम देखेंगे कि प्राणियों में पोषण को तीन सिंपल भागों में बांटा गया है। क्या प्राणियों में पोषण क्यों जरूरी है, अंतर्ग्रहण का प्रकार यानी भोजन को किस प्रकार लेते हैं
ये अंतःग्रहण
और शरीर में इसके उपयोग की विधि क्या है। सबसे पहले हम देखेंगे प्राणियों में पोषण या प्राणियों में पोषण यानी क्यों जरूरी, यानी प्राणियों में पोषण की क्या आवश्यकता है। ऊर्जा के लिए, वृद्धि के लिए, आंतरिक या बाहरी चोट की मरम्मत के लिए प्राणियों को भोजन की आवश्यकता है।
होती है।
अब हम भोजन को किस प्रकार लेते हैं इसे अंतर्ग्रहण कहते हैं। जिस प्रकार आपने देखा है क्या मधुमक्खियाँ फूलों पर मकरंद चूसती है, उसे चकिंग कहते हैं, यानी फूलों का रस पूरा चूस लेती है।
फूलों पर मकरंद
दूसरा आपने देखा क्या सांप खरगोश या चूहे को निगल लेता है। अब इसके तहत देखेंगे कि स्टार फिश अपना भोजन किस प्रकार लेती है। तो स्टार फिश अपना भोजन कैल्शियम कैल्शियम कार्बोनेट के कठोर कवच वाले जंतुओं का आहार करती है। जब यहाँ कवच खुल जाता है तो अपना मुख से आमाशय को बाहर निकालती है। वह जंतु के कोमल भागों को खाकर उसका पाचन कर पुनः आमाशय को अपने शरीर में डालती है। इस प्रकार स्टारफिश अपना आहार करती है। अब हम देखेंगे कि हमने पहले पहले बताया था क्या प्राणियों के पोषण में पोषक तत्वों की आवश्यकता क्यों है। तो मानव सहित सभी जीवों की वृद्धि करने के लिए, शरीर को स्वस्थ एवं गतिशील बनाए रखने के लिए खाद्य पदार्थों की आवश्यकता होती है। आहार के अंतर्गत ग्रहण यानी भोजन ग्रहण करने की विधि और शरीर में इसके उपयोग की विधि हमने पहले मैं बता चुकी हूँ। अब पाचन किसे कहते हैं?
जटिल खाद्य पदार्थों का जटिल खाद्य कार्बनिक पदार्थों का सरल कार्बनिक पदार्थों में तोड़ने की प्रक्रिया को पाचन कहते हैं। कार्बोहाइड्रेट एक जटिल कार्बनिक पदार्थ है, उसे हम प्रत्यक्ष रूप से ऊर्जा प्राप्त नहीं कर सकते, अतः हम कार्बोहाइड्रेट को हाइड्रेट को ग्लूकोज में तोड़ते हैं। पिछले पार्ट में यानी पादपों में पोषण में हमने पढ़ा था कि पादप प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन बनाते हैं, जिससे वो ग्लूकोज बनाते हैं और एनर्जी प्राप्त करते हैं। खाद्य अंतर्ग्रहण की विभिन्न विधियों में हमने देखा था क्या मधुमक्खी एवं मरमर पक्षी है पौधों का मकरंद चूसते हैं।
सांप
सांप जो है खरगोश एवं चूहे को निगलता है।
खरगोश मनुष्य मनुष्य
मनुष्य भोजन को चबा चबा कर खाता है, इसीलिए कहते हैं भोजन को बत्तीस बार चबा चबा कर खाना चाहिए।
इसीलिए कहते हैं कहते हैं भोजन को बत्तीस बत्तीस
स्टार फिश के बारे में बताया था कि स्टार फिश कैल्शियम कार्बोनेट के कठोर कवच वाले जंतुओं का आहार आहार करती है। कवच खोलने के बाद यह अपने मुख से अपना आमाशय बाहर निकालती है और जंतुओं के कोमल भागों को खाकर पुनः आमाशय शरीर के अंदर ले लेती है। मानव में पाचन। मानव में पाचन के तहत हम देखेंगे कि इसके विभिन्न भाग हैं जो मुख गृहिका से होकर गुदा तक जाता है। इसके अलग अलग भाग हैं, जैसे चित्र में बताया मुख ग्रहिका, ग्रसिका, अमाशय, क्षुद्रांत, बड़ी आंत या बृहदांत, मलाशय और गुदा। जो हम भोजन मुख ग्रहिका से मुख से अंदर लेते हैं वह ग्रसिका से होकर अमाशय में जाता है, अमाशय से छोटी आंत में जाता है और वहाँ से
बड़ी आंत्र
बड़ी आंत में जाता है और बड़ी आंत में से जो अपचा हुआ भोजन है जिसे हम समय समय पर मलाशय के द्वारा गुदा द्वारा बाहर निष्कासित कर देते हैं।
गुदा द्वारा गुदा द्वारा।
मुख के द्वारा भोजन अंतर्ग्रहण करते हैं, उसका उसे पचाते हैं और फिर इसका उपयोग करते हैं। आहार का बिना पचा भाग मल के रूप में निष्कासित किया जाता है। भोजन एक सतत नली से गुजरता है जो मुख गृहिका से प्रारंभ होकर
गुहिका
गुदा तक जाती है। इस नली को हम विभिन्न भागों में बांट सकते हैं, जैसे चित्र में दिया है। मुख गुहिका, ग्रसिका जो ये लम नली के रूप में अमाशय तक जाती है।
आमाशय
अमाशय के बाद क्षुद्रांत, बृहदांत, मलाशय व गुदा, इसके बाद में हमें यकृत, पित्ताशय और अग्नाशय ये जो भाग दिखाई देते हैं ये इसके सहायक पाचक
ग्रंथियाँ
ग्रंथियाँ हैं जो
जो भोजन
भोजन को पचाने में सहायक हैं।
आहार नाल की बात करें तो
आहार नाल की बात करें तो ये एक खोखली नलिका है जो मुख गुहिका से शुरू होकर गुदा तक जाती है।
ये एक खोखली नलिका है। हम भोजन को
यह भोजन को
हम भोजन को मुख गुहिका द्वारा
हम भोजन को मुख गुहिका द्वारा ग्रहण करते हैं तथा यह
तथा यह भोजन मुख गुहिका में
भोजन को मुख गुहिका में दांत और जीभ के द्वारा निगला जाता है।
द्वारा निकला जाता है। अब भोजन अब भोजन
अब भोजन ग्रसिका से मुख गुहिका से ग्रसिका तक
गुहिका से ग्रसिका ग्रसिका द्वारा
ग्रसिका द्वारा अमाशय तक पहुंचता है।
आमाशय में
अमाशय में
तीन चार घंटे
जो भोजन तीन चार घंटे संग्रहित रहता है।
संग्रहित रहता है। आमाशय आमाशय से भोजन
अमाशय से भोजन छोटी आंत में जाता है, जहाँ इसका पाचन हो जाता है।
छोटी आंत जहाँ इसका पाचन हो जाता अपचित भोजन
अपचित भोजन छोटी आंत से बड़ी आंत में जाता है।
हड्डियाँ अपवाहक
बड़ी आंत से जो अपचित भोजन है गुदा द्वारा समय समय पर शरीर से निष्का उत्सर्जित किया जाता है।
समय समय पर शरीर से बच्चों
अब बच्चों, आज हमने प्राणियों में पोषण के अंतर्गत देखा था कि प्राणियों के पोषण की क्यों आवश्यकता है। वृद्धि के लिए, एनर्जी के लिए तथा बॉडी रिपेयर के लिए प्राणियों को भोजन की आवश्यकता है।
तथा बॉडी हम भोजन को किस प्रकार
हम भोजन को किस प्रकार लेते हैं, यह अंतर्ग्रहण कहलाता है।
ये अंतःग्रहण कहलाता
इस जैसे मधुमक्खी फूलों का रस चूसती है,
मधुमक्खी तो ये जूस
सांप खरगोश या चूहे को निगलता है, मनुष्य भोजन को बत्तीस बार चबा चबा कर भोजन ग्रहण करता है।
खरगोश चूसना चूसना चूस
जो तो इसकी विधियाँ हो गई चू, चूसना, निगलना,
निगलना व बचाना
वो चबाना, यह अंतर्ग्रहण के प्रकार है।
अंतःग्रहण के प्रकार के प्रकार
स्टारफिश कैल जो भोजन को कैल्शियम कार्बोनेट जैसे कठोर कवच वाले जंतुओं का आहार करती है या जंतुओं से लेती है।
जंतुओं से से लेती है
यह भोजन अब भोजन को अमाशय द्वारा
को आमाशय आमाशय को बाहर निकाल
यह भोजन को अमाशय से अपने शरीर से बाहर निकालती है और अमाशय से ग्रहण करती है पुनः और पुनः अमाशय को अपने शरीर के अंदर ले लेती है।
ग्रहण कर
मानव में पाचन के तहत हमने देखा था।
पाचन क्या हो जटिल कार्बनिक पदार्थ से
हाँ, पाचन क्या होता है? जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल कार्बनिक पदार्थों में तोड़ने या विखंडन करने की क्रिया को
क्रिया को नहीं
प्रक्रिया को पाचन कहते हैं।
कार्बोहाइड्रेट का एक जटिल
कार्बोहाइड्रेट एक जटिल कार्बनिक पदार्थ है जिसका हम प्रत्यक्ष रूप से
जिसका ऊर्जा में
ऊर्जा में
प्राप्त नहीं कर सकते।
प्राप्त नहीं कर सकते। अतः कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में
छोटे छोटे टुकड़ों के
छोटे छोटे टुकड़ों को ग्लूकोज के रूप में लेते हैं। मानव में पाचन। हमने देखा मानव में पाचन
आहार नाल द्वारा होता
आहार नाल द्वारा होता है।
आहार नाल एक खोखली
आहार नाल एक खोखली नली है जो मुख गुहिका से शुरू होकर गुदा तक जाती है।
हम भोजन को
हम भोजन को मुख से मुख में लेकर दांत व जीभ के द्वारा ग्रसिका में जब दांत व जीभ के चबाकर
चबा के द्वारा भोजन को चबाते तथा निगलते
भोजन को चबाते हैं या निगल कर निकलते हैं, जिसे ग्रसिका में से होकर अमाशय तक जाता है।
तथा निगलते हैं।
अमाशय में भोजन तीन चार घंटे रहता है। अमाशय से भोजन छोटी आंत्र में जाता है, जहाँ भोजन का
पाचन अवशोषण अवशोषण
पाचन या अवशोषण होता है।
अपचित भोजन
अपचित भोजन बड़ी आंत से मलाशय में
बढ़िया मलाशय एकत्रित होता है।
एकत्रित होता है, जो समय समय पर गुदा के द्वारा बाहर उत्सर्जित किया जाता है।
आज का
तो आज का गृह कार्य है, प्राणियों में खाद्य पदार्थों की आवश्यकता क्यों होती है? तो प्राणियों में खाद्य पदार्थ की आवश्यकता वृद्धि करने के लिए, शरीर को स्वस्थ एवं गतिशील बनाए रखने के लिए, ऊर्जा प्राप्त करने के लिए,
ऊर्जा बॉडी रिपेयर के लिए
बॉडी रिपेयर के लिए भोजन की आवश्यकता होती है। पाचन किसे कहते हैं?
शरीर को जटिल
जटिल खाद्य पदार्थों को, जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल कार्बनिक पदार्थों में तोड़ने की प्रक्रिया को पाचन कहते हैं। स्टारफिश कौन से जंतुओं का आहार करती है? स्टारफिश या तारा मछली कैल्शियम कार्बोनेट जैसे कठोर कवच वाले जंतुओं का आहार करती है। मानव पाचन तंत्र के नाम लिखिए। तो मानव पाचन तंत्र के नाम है मुख गुहिका, ग्रसिका, अमाशय, क्षुद्रांत यानी छोटी आंत, बृहदांत यानी बड़ी आंत, मलाशय और गुदा। अंतर्ग्र अंतर्ग्रहण किसे कहते हैं? मुख के द्वारा जो हम भोजन शरीर के अंदर लेते हैं उसे अंतर्ग्रहण कहते हैं।
किस प्रकार?
नमस्कार।